आज मैं बना रही हूँ गर्मी स्पेशल रायता, जिसे रतुआ भी कहा जाता है। तो इस रेसिपी को हमने घर में बनाया है, वैसे तो मार्केट में भी मिल जाती है, लेकिन घर में बने हुए चीज़ और भी टेस्टी लगती है खाने में। चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं फ्रेंड्स। हेलो मेरे यूट्यूब फैमिली, नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ खीरे का रायता। तो खीरे को हमने धो करके ले लिया है। यहाँ पे मैं एक खीरे का बना रही हूँ, आप जितना चाहें दो खीरे का या आधा के जी, एक के जी जितना चाहे उतना बना सकते हैं। एक खीरे के लिए यहाँ पे मैं ली हूँ एक कप दही, देख सकते हैं दही ली, दो हरी मिर्च और एक प्याज। अगर आपको कच्चा प्याज खाना पसंद है तो आप डालें, नहीं तो आप उसे स्किप कर दें। अब यहाँ मैं खीरे को कट कर लूँगी। तो खीरे के यहाँ पे देखिए हम आगे से कट कर लिए हैं और इसे हम घीस लेंगे एक मिनट तक। इस तरह से घिसने से क्या होती है ना, इसका जो कड़वापन है खीरे का वो निकल जाता है। तो आप देख सकते हैं किस तरह से इसमें झाग निकल रही है। तो इसका जो तीतापन है वो निकल जाएगा खीरे से। तो जब हम यह रेसिपी बनाएंगे ना, उसमें कड़वापन बिल्कुल भी नहीं रहेगा ये आगे का पार्ट का। तो चलिए हम यहाँ इस प्रकार से घिस लिए हैं। तो अब ये हो गई है तैयार। अब हम इसे कट करके हटा देंगे। तो इस पार्ट को भी हटा देंगे और थोड़ा सा हम वहाँ से भी कट करके हटा देंगे। पीछे से हम हल्का सा कट कर लेंगे। अब हम इसे छिलका निकाल लेंगे इसका, खीरे का। तो अभी गर्मी का मौसम है फ्रेंड्स, और गर्मी का मौसम में तो रायता खाना सबको पसंद होता है, यानी कि रतुआ, हम लोग इसे रतुआ कहते हैं। तो जैसे कद्दू का बनता है, पपीता का बनता है या और भी बहुत सारी चीज़ों के बनते हैं। तो हम यहाँ बना रहे खीरे का। तो इसे हम हटा देते हैं छिलके को। अब यहाँ ले लिए हम दूसरे प्लेट, और इसे आप चाहे तो दो भागों में भी कट कर सकते हैं या फिर तीन भागों में। तो यहाँ पे हम तीन भागों में कट कर रहे हैं। इससे क्या होगी ना, आसान से जो है घिसने में आसानी होगी कद्दूकस करने में, इसीलिए। तो यहाँ पे हम ले लिए हैं मशीन, इसी में हम करेंगे कद्दूकस। तो यहाँ मेरा छोटा है इसीलिए हम तीन भाग किए हुए हैं। अगर आपके पास बड़ा मशीन है तो आप दो भागों में भी कट करके इसे कद्दूकस कर सकते हैं, या फिर पूरा खीरा का भी आप इसे कद्दूकस कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैं आपको बता रही हूँ, इसका जो बीज वाला पार्ट है ना, ये बीज वाला, तो इसे हमें बिल्कुल भी नहीं लेना है। इसका जो साइड वाला है चारों तरफ, वही हमें यूज करना है इस प्रोसेस में, इस रेसिपी में। तो यहाँ पे देखिए हम आराम से ऊपर से इसे नीचे घिसेंगे ना, आराम से जो है इसका जो है साइड वाला पार्ट जो है वो घिसा जाएगा, बीज बिल्कुल भी नहीं घिसाएगा। तो देखिए आराम से हमें इस प्रकार से लेना है और घिसे घिसना है। तो ये हो जा रही है अच्छी तरह से। तो देखिए इस तरह से, इसी तरह से हमें कर लेना है।
तो चलिए मैं सारे को कर लेती हूँ कद्दूकस, फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, एक खीरे को मैंने कद्दूकस कर लिया है तो इसका इतना सारा निकल गया है। तो आप जैसे आधा के जी एक के जी का कीजिएगा तो वो भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा बन के। तो यहाँ पे देखिए बीज वाला पार्ट जो है आप इसे सलाद में यूज कर सकते हैं या फिर वैसे भी नमक डाल के आप इसे खा सकते हैं। चलिए इसको अब हम रख देते हैं। और यहाँ पे अगर आप चाहें और हमें छोटा करना है तो छोटा करने के लिए हम चाकू ले लेंगे और चाकू से हम इस प्रकार से कट लगा लेंगे। देखिए इस तरह से। तो चलिए मेरा खीरा जो है कद्दूकस होके तैयार है। अब हमें प्याज को, हरी मिर्च को कट कर लेना है। तो हरी मिर्च को पहले हम कट कर लेते हैं। आप मोटा मोटा चाहे तो उस तरह भी कट करके डाल सकते हैं, बट आप उसे छौंकने में यूज करें। इस, इसमें डालने के लिए आप थोड़ा सा पतला पतला ही काटेंगे ना तो वो खाने में जब हम खाएंगे रतुआ तो वो अच्छी लगेगी। तो यहाँ पे देखिए हम महीन महीन करके कट कर रहे हैं, दो भाग में कर करके। आप चाहे तो चार भागों में भी मिर्ची को कट करके और काटेंगे ना, और बारीक से कटेगी हमारी मिर्ची। देखिए इसे हमने कट किया, ये भी बहुत ही बारीक से कटी हुई है। इसी प्रकार से यहाँ पे देखिए हम दो भागों में कट कर लिया, फिर से हम यहाँ पे इसे दो भागों में कट कर लेंगे तो और भी ये महीन हो जाएगी मिर्ची हमारी कट करके। तो जब हम रतुआ खाएंगे तो वो बहुत ही अच्छी लगेगी खाने में। तो यहाँ पे देखिए हम मिर्ची को कट कर रहे हैं। तो मिर्ची को हमने कट करके रख लिया है, प्याज को हमने छील लिया है, इसका छिलका निकाल लिया है। अब प्याज को हम कट कर लेंगे।
तो अगर आपको प्याज खाना पसंद है फ्रेंड्स तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर दें। वैसे अभी गर्मी का मौसम है तो गर्मी का मौसम में तो प्याज खाना ज़रूरी होता है। इससे क्या होती है, हमें ठंडापन मिलता है, तो इसीलिए इसमें थोड़ा सा प्याज तो आप ज़रूर ही डालें।
तो देखिए प्याज को भी हमने बारीक करके कट कर लिया है। इसे हम रख लेते हैं प्लेट में। तो अब हमारी प्याज भी है तैयार कट करके और हरी मिर्च भी तैयार है और यहाँ पे खीरा भी हमने कद्दूकस करके रख लिया है। अब एक बड़े से साइज़ में, मीडियम साइज़ कटोरी में हम दही को डाल दिए हैं। इसमें अब हम डालेंगे मसाला। तो यहाँ पर हमने सादा नमक डाल दिया स्वाद अनुसार, काला नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। यहाँ पे हम भुना जीरा पाउडर यूज कर रहे हैं। भुना जीरा पाउडर ही आपको डालना है इस रेसिपी में। यहाँ पे हम भुना जीरा पाउडर डाल रहे हैं, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं। अगर आपको तीखा खाना पसंद है तो लाल मिर्च डालें, नहीं तो स्किप कर दें, क्योंकि हरी मिर्च तो डाल ही रहे हैं। तो यहाँ पे हम थोड़ा प्याज डाल दिए कट किया हुआ, और यहाँ पे डाल दिए हरी मिर्च। और अब हम डालेंगे इसमें काली मिर्च, कूटा हुआ काली मिर्च, तो इसे भी हमने डाल दिया है। अब हम इसे मिला लेंगे अच्छी तरह से।
तो सारे को हम मिला लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो मसाले के साथ दही को मिला लिए हैं। तो यहाँ पे इस टाइम आप इसमें अगर चाहे कद्दू का भी वो भी रायता बना सकते हैं, पपीता का भी रायता बना सकते हैं, आपको जो पसंद हो वो बना लें। तो यहाँ पे देखिए हमारे तैयार। अब इसमें हम डालेंगे खीरा जो कद्दूकस करके रखे हो। तो यहाँ पे हमने कच्चा खीरा ही यूज कर रहे हैं हम इसमें। आप ज़्यादा बना रहे हैं ना तो उसमें थोड़ा सा गर्म पानी ले लें, गर्म पानी डाल करके उसे उबाल लें एक मिनट तक, इस तरह कद्दूकस करके खीरे को, और उसके बाद उसे आप छान लें और इस टाइप से करके आप इसमें दही में मिला दें। अगर आप आधा के जी एक के जी बना रहे हैं ना तो उसी तरह से बनाइए और उसे स्टोर करके रख दीजिए। आप हफ्ते भर से भी ज़्यादा खा सकते हैं, वो ख़राब बिल्कुल भी नहीं होगी। तो यहाँ पे देखिए हमने मिला लिया है खीरे को। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा चीनी, क्योंकि अगर हम रायता खाना पसंद करें थोड़ा सा खट्टा मीठा रायता जो है वो खाना बहुत अच्छा लगता है, इसीलिए थोड़ा सा हमने इसमें चीनी डाल दिया है। अब हम इसमें लगाएंगे तड़का या फिर छौंका भी कर सकते हैं आप। तो अब रतुआ में लगाएंगे हम तड़का। तो यहाँ हम लोग जो हमारे घर तरफ झारखंड में से रतुआ कहा जाता है। तो यहाँ पे हम सरसों ऑयल दे दिए हैं गर्म होने के लिए तेल। इसमें हम डाल दिए हैं राई, तो काली वाली राई जो आती है ना सरसों, वही डाल दिए हैं। एक चम्मच खड़ा जीरा डाल दिए हैं और इसमें थोड़ा सा हींग डाल देंगे। अगर आपके पास हींग है तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर दें। थोड़ा सा हींग डाल दिए हैं और इसमें डाल देंगे अब हम सूखी लाल मिर्च और हरी मिर्च थोड़ा सा। तो दोनों मिर्च हम मिक्स करके डाल रहे हैं, लाल मिर्च और हरी मिर्च। गैस को हमने बंद कर दिया और इसे हमने अच्छी तरह से पकने दिया। अब हम इसमें लगा देते हैं तड़का। तो यहाँ पे देखिए हम डाल दिए हैं। तो अब देखिए रायता कितनी अच्छी लग रही है हमारे देखने में और खाने में भी ये फ्रेंड्स बहुत टेस्टी लगती है। तो आप इसे बना के इस तरह से मिला लें, उस पर उसे ढक करके आधे घंटे इसे छोड़ दें या फिर दस पंद्रह मिनट भी आप इसे फ्रिज में छोड़ दें और इसे थोड़ा सा ठंडा होने दें। उससे क्या होती है ना, और भी ये टेस्टी लगती है खाने में। तो इसे हम पराठे के साथ भी खाएंगे, रोटी के साथ भी खा सकते हैं। सब्जी नहीं भी है तो रोटी और ये रायता हम खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगेगी खाने में। आपका खाने का इच्छा, आप इसे किसके साथ खाना पसंद करते हैं। तो मेरी छोटी छोटी रेसिपी आप लोगों को पसंद आती हो फ्रेंड्स, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, और शेयर कीजिए अपने फैमिली में, अपने दोस्तों में, और साइड में जो बेल आइकॉन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। उससे क्या होगी, मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। Thank you, bye bye, take care.